नमस्कार दोस्तों, आप क्राइम तक देख रहे हैं। बात करते हैं गोवा के मर्डर की। इस मामले में बड़ा खुलासा हुआ है, एक ड्राइवर का बयान सामने आ गया है। उसने एक अखबार से बात की और क्या बोला है ड्राइवर ने, बड़ी इंपॉर्टेंट बातें बोली है। उसने बताया कि वो करीब 11 बजे के आसपास होटल में पहुंचता है। तीस हज़ार रुपये में ये पूरा फिक्स होता है कि भाई तीस हज़ार रुपये वो लेगा। उसके साथ एक को हेल्पर भी होता है। जैसे ही वो पहुंचता है, महिला को लेता है, उसका महिला उसको कहती है ये जो बैग है, यानी आरोपी जो है सूचना कि बैग आप रख दो इनोवा में, वो रखता है बैग। उसको थोड़ा भारी लगता है, लेकिन ऑब्वियसली उसके दिमाग में ये था कि उसको कुछ नहीं पता था, तो उसको लगा कि नॉर्मल बैग हो सकता है भारी हो। इसके बाद जब वो दो बजे के आसपास ट्रैवल कर रहे होते हैं, कर्नाटक जा रहे होते हैं, बीच में एक जगह पर जैम मिलता है। वहाँ पर ड्राइवर कहता है कि मैडम यहाँ बहुत ज़्यादा जैम है, कोई एक्सीडेंट हुआ है, कई घंटे लग सकते हैं। अब एक तरीका है कि मैं आपको एयरपोर्ट छोड़ देता हूँ, वहाँ कोई फ्लाइट लेके चले जाओ, वो सबसे बेटर है। लेकिन महिला यानी आरोपी सूचना सेठ नहीं मानती और कहते नहीं पैसे दिए मैंने तुम्हें, मैं जाऊंगी तो गाड़ी से ही जाऊंगी। गाड़ी गोपाल जी चलती रहती है, चलती रहती है, चलती रहती है। एकाएक ड्राइवर के मोबाइल पर फ़ोन आता है। वो फ़ोन होता है गोवा पुलिस के इंस्पेक्टर का। वो कहता है कि जो महिला तुम्हारे पीछे बैठी है, इसके कमरे में खून के धब्बे मिले हैं, इस पर हमें शक है, एक बार इस महिला से बात करा दो। वो फ़ोन देता है महिला को, यानी सूचना सेठ को कि बात कीजिए। सूचना सेठ से वो पुलिस वाला कहता है कि आपके कमरे में खून कैसे मिले, वो बहाना बनाती है। उसके बाद वो कहता है कि आपकी आपका बच्चा का है, वो कहती है मैं अपने रिश्तेदार के यहाँ दे आई। पूछता है एड्रेस दीजिए, वो एड्रेस देती है। पुलिस को बाद में वो वेरीफाई कर रही होती है पुलिस, थोड़ी देर में पता चलता है वो एड्रेस फेक है। दोबारा फ़ोन आता है ड्राइवर के पास और पुलिस कहती है इस महिला को कोई भी आसपास का जो थाना है वहाँ पर अंदर गाड़ी घुसा देना, क्योंकि ये महिला इन्वॉल्व है, इसने कुछ ना कुछ गड़बड़ कर रखी है। उसके बाद अब डर भी होता है ड्राइवर को कि वो भाई गोपाल जी ऐसी स्थिति में जब गाड़ी भी चला रहा है और पता भी चल गया कि भाई हो सकता है ये मर्डरर हो या इसने कुछ गलत काम किया, तब तक तो नहीं पता था कि बच्चे की भी हत्या की है। अब ऐसी सिचुएशन में वो कहाँ गाड़ी रोके, बार बार शक भी हो सकता है, महिला भाग भी सकती है, महिला उनको मार भी सकती है। कई सारे सवाल उसके दिमाग में चल रहे थे ड्राइवर के। एकाएक वो कहता है मैडम मुझे वॉशरूम आ रहा है, वो रुकता है, गूगल करता है कि आसपास पुलिस स्टेशन कौन सा पास है, उसको आंसर नहीं मिलता। एक चौकीदार से पूछता है, चौकीदार बताता है कि 500 मीटर की दूरी पर पुलिस स्टेशन है। वो वहाँ गाड़ी घुसा देता है। जैसे ही वो गाड़ी घुसाता है गोपाल जी, महिला एक्टिव हो जाती है। वो कहती है थाने में क्यों घुसा दी गाड़ी, थाने में क्यों घुसा दी गाड़ी। एकाएक तभी महिला को पकड़ लिया जाता है, जांच की जाती है तो उसमें सूटकेस में बच्चे की लाश मिल जाती है। इस तरह से पूरा ऑपरेशन हुआ, यानी ड्राइवर की समझदारी। लेकिन इसमें अभी भी कई सारे सवाल हैं जिनका आंसर नहीं मिला गोपाल जी। सबसे पहली बात, पुलिस ने महिला से क्यों बात की? ये तो गोपाल जी एक तरह से शक की सुई, मतलब उसको वो और अलर्ट हो जाएगी।
नहीं, पुलिस ने ये बात सही है कि वो अलर्ट हो सकती थी, लेकिन इत्तेफाक से वो अलर्ट नहीं हुई और पुलिस का ये दांव काम कर गया।
हम्म,
हालांकि पुलिस ने कुछ पुलिस ने पूरी तरीके से चीज़ों को समझने के बाद ही महिला से बात की, क्योंकि पुलिस को पता था कि ये किस रूट पर है और उसकी लोकेशन क्या है।
हम्म, हम्म,
या, यानी कि अगर वो कुछ भी कोई एक्टिविटी वो सूचना सेट कर, करती तो शायद पुलिस उसको फिर ग्रैब कर लेती इजीली, उसमें कोई दिक्कत नहीं थी। तो पुलिस ने अपना पूरा ट्रैप कर रखा था, उसके बाद ही उसको महिला से बात की थी। तो इसमें पुलिस की तरफ से कोई फाउल प्ले जैसा नहीं था, उसको केवल उसको पता करना था कि सारी स्ट्रेटजी को हम किस तरह से एग्जीक्यूट कर सकते हैं, तो इसलिए उसने पुलिस ने महिला से बात की।
गोपाल जी, इसमें एक चीज़ और भी सामने आ रही है, जैसे ही उसने बात की, महिला ने एक फर्जी एड्रेस बता दिया, पुलिस ने वो वेरीफाई कर लिया और दोबारा फ़ोन किया। ये आपकी बात सही है, महिला को भी डर था, उसको पता था कि उसकी लोकेशन पुलिस के पास है, और महिला को भी ये डर था कि आगे दो लड़के बैठे हैं, एक को हेल्पर बैठा है, एक वो बैठा है, अब चलती गाड़ी मैं कहाँ रुकूं, कहाँ भागूं, कैसे भागूं, लाश को कहाँ छोड़ के जाऊं।
जी जी हाँ, जी हाँ, हाँ, ये बात सही है, ये बात सही है कि पुलिस के उस पूरे प्लानिंग में महिला के पास एस्केप रूट कम हो गए थे।
हम्म, कैसे?
एक तो एक तो चलती हुई गाड़ी, रात का वक्त या जो भी रास्ता, और सुनसान रास्ता, वहाँ पे उसके लिए आइडेंटिफिकेशंस कुछ नहीं थी। दूसरा, दो दो लोग थे वहाँ पे, तो वो उसको उसके ओवर पार कर सकते थे। ऐसे में उसके पास ऑप्शंस वाकई में कम थे। दूसरा ये एक बात ये थी कि ड्राइवर ज़रूर घबराया हुआ था, जैसा कि ड्राइवर ने खुद अपने बयान में बताया है कि उसके पास जब इंफॉर्मे इंफॉर्मेशन आ गई पुलिस की तरफ से, तो ड्राइवर के पास ऑप्शन इसलिए कम हो गए क्योंकि एक तो वो कोंकणी, वो कन्नड़ नहीं जानता था, कोंकणी भाषा का था, वो कन्नड़ नहीं जानता था, और सारे साइन बोर्ड जो थे वो कन्नड़ में थे, इसीलिए उसको उतर के वॉशरूम के बहाने से उसको गूगल करना पड़ा और गूगल में डेढ़ सौ किलोमीटर दूर बता रहा था। लेकिन इत्तेफाक से उनको वहाँ पे एक रेस्टोरेंट में वॉचमैन मिल गया। उस वॉचमैन ने उनको बता दिया कि 500 मीटर दूर है, ज़्यादा दूर जाने आई मंगला पुलिस स्टेशन, जिसमें वो लोग गए, और वहाँ पे पुलिस को पहले ही अलर्ट किया जा चुका था उस पूरे रूट के पुलिस स्टेशन को।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो पुलिस भी ऐसे किसी मतलब गेस्ट के आने की का इंतज़ार कर रही थी कि कोई ऐसा आ सकता है जिसको वो ग्रैब करेंगे।
कल एक वीडियो में जब हम बात कर रहे थे तो आपने एक बात कहा था कि ये भी सवाल उठ सकता है कि भाई महिला ने पुलिस उनको ड्राइवरों को क्यों पीछे से वार नहीं किया? भाई जो महिला हत्या करके बैठी हुई है लाश लेकर, वो तो उनको भी मार सकती थी।
मा, मार सकती थी, लेकिन उसके पास शायद उस समय ना तो चॉइस थी ना कोई वेपन था, इस वजह से। और चूंकि वो देखिए इस पूरे मामले का जो सबसे बड़ा पेच है वो है कि ड्राइवर और उसका को ड्राइवर जो को पार्टनर था, उसकी वजह से क्या हुआ, महिला जो है वो अंडर प्रेशर रही होगी, उसके सामने उसको लग रहा होगा हम एक को अटैक करेंगे, हम अकेले हैं, हम दो लोगों को ओवर पावर नहीं कर पाएंगे, तो उसके पास ऑप्शंस नहीं थे।
और ये भी बात हो सक ये भी बात हो सकती है गोपाल जी कि उसको ये भी था कि भाई इनको शक मैं नहीं होने दूं।
और ऐसा लगे नॉर्मल बात हुई है पुलिस से तो।
मे भी ये बात आपकी सही है कि वो ये भी शायद दिमाग चलाकर ये सोच रही होगी कि मैं कोई ऐसी एक्टिविटी ना करूँ जिससे इन लोगों को मुझ पर शक हो जाए, जिस बात को लेकर पुलिस हम पर शक कर रही है।
हम्म,
तो अगर ये लोग, अगर इन लोगों को शक होगा तो निश्चित रूप से हम अभी पकड़ लिए जाएंगे। इत्तेफाक से वो पकड़ी गई, मगर उसको ये महसूस हो रहा था कि शायद हम इनको डॉच कर जाएंगे, इसलिए उसने शायद कुछ रिएक्ट नहीं किया उस तरह से।
हम्म, हम्म, गाड़ी तो कई शहरों और सुबह रात भर गाड़ी चलती रही, सुबह ग्यारह बजे के आसपास ये उसको पकड़ा गया है।
जी हाँ।
तो भाई सात बजे के बाद तो एकदम रोशनी आ ही जाती है, तो तीन चार घंटे तो वो हो सकता है शहरों से भी निकली हो गाड़ी।
हाँ, उसके पास इस तरह के ऑप्शन हो सकते थे कि वो किसी शहर के अंदर से गुजरती और वहाँ पे गाड़ी को डॉज करके निकल सकती थी, लेकिन शायद उसके दिमाग में ये प्लान उसको कमज़ोर लग रहा होगा। ऐसा लग रहा होगा कि हम यहाँ से अभी इनसे तो बच जाएंगे, लेकिन हम फिर पुलिस से बिल्कुल नहीं बच पाएंगे। ऐसे हम शायद सामने पड़ के पुलिस से बच जाए। हाँ, अब यहाँ पे देखिए एक पेच आ रहा है, जो नया लेटेस्ट डेवलपमेंट अभी आया है, जो पुलिस का डीजीपी ने बताया कि पुलिस को अब ये सपोर्ट नहीं कर रही है, किसी भी एजेंसी को पूछताछ में सपोर्ट नहीं कर रही है। पुलिस ने इसका साइको टेस्ट भी कराया है और पुलिस के सामने ये अपने पिछले बयान से पलट भी गई है।
हम्म,
अब ये साफ कहने लगी कि मैंने कत्ल नहीं किया, मैंने हत्या नहीं की, जब मैं सो के उठी तो वो मरा मिला।
हम्म,
अब यहाँ पुलिस प्रेशर में आ जाएगी, क्योंकि उसको अब प्रूफ करना पड़ेगा, सारे एविडेंसेस को मिला के उनको मिलाना पड़ेगा, उसको कोराबरेट करने पड़ेगा, ताकि वो साबित कर सके कि कत्ल इसने ही किया है।
हम्म, कॉर्पोरेट करना पड़ेगा। हम्म,
तो यानी अब उसके पास, महिला के पास बचने के, उसने अपने लिए एक विंडो खोलने की कोशिश की है।
लेकिन गोपाल जी, जब ये पूरी सिचुएशन आई, पूरी रास्ते महिला ने बात नहीं करी, और जब पुलिस से एक बार बात की तो भी बड़े मतलब कॉन्फिडेंटली, उसके चेहरे पर कहीं शिकन नहीं थी, यानी वो थी तो बड़ी प्रोफेशनल, बड़ी मतलब इमोशनली कोई वीक नहीं थी वो, ये कहा जाए।
कॉन्फिडेंट, इमोशनल इमोशनली वीक इसलिए नहीं थी, आप देखिए ना, उसने जो एक्टिव जो काम किया, जो हरकत की है, वो अगर वो इमोशनल होती तो वो ये कर ही नहीं सकती थी।
काम किया वही तो नहीं कर। हम्म,
तो यानी कि वो कहीं ना कहीं बहुत डाई डाई हार्ट और इस तरह की महिला रही। दूसरा ये है कि पुलिस के सामने अब वो स्ट्रांगली अपने दिमाग से काम कर रही है, वो अपना दिमाग अप्लाई करने की कोशिश कर रही है।
हम्म,
अलग बात है कि पुलिस के पास सारे एविडेंसेस हैं या पुलिस तमाम तरह के हथकंडे अपना के उससे सारी चीज़ें कबुलवा सकती है, मगर लेकिन वो अभी अब अपना गेम प्लान जारी रखेगी।
हम्म,
अब वो पुलिस के साथ दिमाग से खेलना कोई कोशिश करेगी। ऐसा अभी तक जो भी सामने आया है उससे तो यही लगता है।
हम्म।
इस मामले में डीजीपी ने भी कई सारे बयान दिए, उस, वो क्या बयान है गोपाल जी, कुछ अलग उसमें कुछ
उसमें केवल यही है कि एक तो वो कोऑपरेट नहीं कर रही है।
सुसाइड वाली बात।
सुसाइड वाली टेंडेंसी में उसने उसने ये बताया कि जो खून ब्लड मिला था कमरे में वो इसी का ही है, इसने अपनी हाथ की नस काटने की कोशिश की और फिर शायद डर गई या जो भी हिम्मत नहीं पड़ी, तो उसके बाद उसने पट्टी वट्टी बांध के अपने आप को चेंज कर दिया, माइंड सेट चेंज कर दिया और वहाँ से चली गई।
वो इसी का ही है, चेंज कर दिया माइंडसेट।
बाद में पुलिस को उसने गलत तरीके से बयान बताया कि उसको उसका पीरियड्स का वगैरह का ब्लड है और उसके लिए सफाई के पैसे दे सकती है, लेकिन बाद में वो क्रॉस चेक हुआ और वो ठीक ठीक निकला कि ये इसके कलाई का, लेकिन ब्लड उसी का था।
हम्म
तो इसलिए ब्लड वाली बात जो थ्योरी थी उसने, हाँ, एक कफ सिरप वाली बात ज़रूर सामने आई है कि पुलिस को कमरे से दो कफ सिरप की शीशी मिली है।
कफ सिरप, हम्म
अब वो कफ सिरप का इस्तेमाल हुआ है या नहीं हुआ है ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट में पता चलेगा।
ठीक है।
अभी पोस्टमार्टम रिपोर्ट पूरी तरह से पुलिस के पास नहीं आई है। <coughs> तो ऐसा अंदाज़ा लगाया।
सबूतों की बात करें गोपाल जी, तो ऐसे कौन कौन से सबूत हैं? किसी ने देखा तो है नहीं मारते हुए, सिर्फ उसकी मौजूदगी वहां पर, बच्चे की डेड बॉडी मिलना और वहां से उसका भागना, बस यही तो उसके अगेंस्ट में है, बाकी कोई डायरेक्ट एविडेंस तो नहीं है।
हाँ। हाँ,
परिस्थिति जन्य साक्ष्य जरूर है इस मामले में।
बिल्कुल सारे परिस्थितिजन्य साक्ष्य हैं और इनका कोराबरेट जब करेगी पुलिस तो वो सारे सीक्वेंसेस मिला सकती है और खुद इसका आने वाले दिनों में हो सकता है एक बालिया बयान भी आ जाए और उसका एक्सेप्टेंस हो जाए, क्राइम को अपना एक्सेप्ट कर ले।
हम्म।
लेकिन ये थोड़ा सा अभी दूर की बात है, मगर इतने सबूत हैं, पर्याप्त हैं कि इसके मर्डर की इस घटना को प्रूफ किया जा सकता है।
लेकिन गोपाल जी, मैं एक चीज़ और सोच रहा था, गलती सारी, चलिए मर्डर किया तो सबसे बड़ा गुनाह तो उसका है ही, थोड़ी साइकोलॉजी भी उसकी डिस्कस करते हैं। एक लेडी जिसने प्यार किया वेंकट रमन से, उसके बाद उससे शादी की, उसके बाद नौ साल रिलेशनशिप चलाया, उसके बाद एक मौका ऐसा आ गया कि दो दो केस अदालत में दाखिल करने पड़े, क्योंकि जो भी लेडी इस तरह की घरेलू लेडीज़ की बात करो या प्रोफेशनल हो, जो पुलिस थाने तक जाती है मतलब बहुत कुछ ज़्यादा हुआ होता है उनके साथ, या तो आ, भाई हस्बैंड वाइफ की टिप्स जो है, भाई आपस में टिप्स हो रही है बहुत ज़्यादा, तो ऐसा नहीं है कि सारी गलतियाँ सूचना सेठ की रही होगी, कभी हो सकता है पति भी गलत रहा हो कई बातों पर।
बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि पति पत्नी के बीच में झगड़े की दो वजह होती हैं।
हम्म
पहली चीज़ एक तो यह है कि दोनों का कहीं ना कहीं ईगो क्लैश होता है, उसने मेरी बात नहीं मानी तो हम उसको ऊपर रिएक्ट करेंगे, तो ये दोनों में होता है, रेसिप्रोकल है।
हम्म ठीक है।
मगर यहाँ पे बात निश्चित रूप से कुछ इस इस हद के आगे की है।
हम्म
यहाँ पे ये नहीं लग रहा है कि बात जो है वो केवल मामूली झगड़े की है।
हो सकता है मामूली झगड़े शुरू में हुए हो, दोनों एक दूसरे को मान भी गए हो कई बार।
वो तो हर घर में होते हैं, वो तो शायद पति पत्नी के बीच में, हर एक पति पत्नी के बीच में होता है।
ऐसी क्या नौबत आ गई कि उसको कोर्ट ही जाना पड़ा?
Exactly exactly. तो ये बात मुझे जो लगता है, जैसा कि मैंने कल भी कहा था, मुझे जो लगता है कि यहाँ पे बात बहुत हद तक ईगो पर है कि वो मेरी बात या वो मेरे साथ इस तरह से रिएक्ट कर रहा है या वो मेरी बात नहीं मान रहा है या उसको ऐसा नहीं करना चाहिए, मैंने मना किया हुआ, what ever, either way, या पति ने पत्नी से कहा या पत्नी ने पति से कहा <coughs> या आइदर वे हो सकता है।
हम्म हम्म,
ऐसे में मुझे जो लगता है कि इसी तरह की कोई बात जो है वो ब्लास्ट हुई है, वो एक तरह से वैल्कनो बन गई है और उसके बाद ये सारी चीज़ें बहुत म्यूटिलेटेड हो गई और मैस हो गया इस पूरे केस में।
हम्म। और ये कहा जाए कि ऐसा मैस हो गया कि फिर उनको लगा कि कोर्ट कचहरी ठीक है भैया, वहीं से लो जो लेना है।
नहीं, उसमें फिर ये हो गया ना कि जब दोनों के माइंडसेट नहीं मिल रहे हैं, दोनों की फ्रिक्वेंसीज नहीं मिल रही हैं, दोनों दोनों को लग रहा है कि अब हम लोग को रास्ते अलग कर लेने पड़ेंगे, ऐसे में उनके पास केवल यही ऑप्शन है कि हम लोग कानूनन एक दूसरे से अलग हो जाएं, अपने अपने रास्ते पे चले जाएं।
जैसे कई बार होता है।
लेकिन यहाँ पे जो पेंच है वो है बच्चा, कि बच्चा जो है वो पहले कोर्ट की ऑर्डर के हिसाब से बच्चा माँ की कस्टडी में ही रहेगा।
हम्म, हम्म।
बाद में कोर्ट को जब इन्होंने दोबारा अप्रोच किया तब कोर्ट ने इनको अलाउ किया कि भाई आप संडे संडे बच्चे से मिल सकते हो। <clears throat> ये बात सूचना सेठ को बर्दाश्त नहीं थी, वो किसी भी सूरत में अपने पति को शायद खुश नहीं देखना चाहती थी, ऐसी ही बात हो सकती है।
लेकिन सवाल फिर वही कि बच्चे को क्यों मार दिया? खुश अगर उसको दुखी देखना है तो बच्चे को मार देगा।
अब देखिए, ये तो उस उस महिला के माइंडसेट को रीड करने की वाली बात है कि उसके दिमाग में उस वक्त क्या चल रहा था।
हम्म, हम्म।
<clears throat> जैसा कि उसका बयान आया, पुलिस को दिया गया कि बच्चे को गोवा पसंद था। अब यहाँ पे एक देखिए, बच्चे को गोवा पसंद था इसलिए वो गोवा लेकर आई, तो क्या वो बच्चे की आखिरी इच्छा पूरी कर रही थी या बच्चे को लेकर वो गोवा आना चाहती थी, बाद में उसके प्लान चेंज हुआ और उसने ये सारी चीज़ें कर दी?
हम्म, बनाओ।
क्योंकि कल हम लोगों ने जो बात कही थी कि सात बजे के आसपास या आठ बजे के आसपास उसके पति का वीडियो कॉल हुआ जिसमें बच्चे से बात हुई, तो बच्चे से बात होने के बाद उसके माइंडसेट चेंज हुआ और उसने ये सारी चीज़ें स्कीम की और बच्चे को मार दिया। तो ये सारी चीज़ें उसके दिमाग, उसके जब तक उसका रिवीलिंग नहीं आएगा, उसका अपना एक्सेप्टेंस नहीं आएगा, तब तक कुछ कहना बड़ा मुश्किल है।
लेकिन इतना तो गोपाल जी मुझे लग रहा है जो बहुत जेन्युइन है कि है तो बहुत शातिर लेडी। देखिए मिक्स्ड मिक्स्ड वो है, इसे कहेंगे कैरेक्टर, मिक्स्ड पर्सनैलिटी।
मिक्स कैरेक्टर, मिक्स पर्सनालिटी है जी।
पहले आप प्यार करते हैं, आपके झगड़े होते हैं, बहुत नॉर्मल है। उसके बाद आप कोर्ट कचहरी करते हैं, ये भी बहुत नॉर्मल है, होता है कई केसेस में हम देखते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल,
आप आइदर ही अलग हो जाते हैं, तो ये होता है। इस केस में हुआ क्या कि बच्चे को मार दिया, गुस्सा बच्चे पर निकाल दिया, एक्सट्रीम केस है।
ये एक्सट्रीम केस है।
इसके बाद आपने उस एक्सट्रीम का आपको गिल्ट भी हुआ, आपने खुद खुशी की भी कोशिश की, जैसा अभी तक इनिशियली लग रहा है, तो यानी आपको रिग्रेट भी हुआ, लेकिन वो रिग्रेट एकदम आपके दिमाग से निकल गया।
हाँ, वाइप आउट हो गया बिल्कुल।
आपने कहा ऐसी की तैसी रिग्रेट, अब मुझे बचना है, अब भाई बॉडी डिस्पोज ऑफ करो, चलो चलो अपनी यात्रा पर।
हाँ, हम्म, इसीलिए जो बॉडी उसके पास से रिकवर हुई है, ये एक बहुत बड़ा एविडेंस है। भाई मान लिया आपने अभी जैसे उस उसने अपना बयान दिया है कि मैंने बच्चे को नहीं मारा, जब मैं सो के उठी तो बच्चा मरा हुआ था।
हम्म, हम्म।
तो दो चीज, दो तीन चीज़ें हैं। एक तो उसको स्ट्रैंगुलेट नहीं किया गया, स्मोदरिंग किया गया है, तो वो तकिया वगैरह से ही दबा के किया होगा।
स्मूदर्ड। हम्म, हम्म।
दूसरा जो पता चल रहा है वहाँ का जो डॉक्टर है उसने जो बात कही है कि स्मोदरिंग इस कदर हुई है कि उसके सर में नसें उभर आई थी, यानी कि बच्चे को इस कदर दबाया गया कि सर में नसें उभर आई और उस, उससे कुछ रिसाव हुआ है।
ओहो, सोचिए, सोचिए आप, तड़पा तड़पा के मारा अपने बच्चे को।
तो कहने का मतलब, कहने तड़पाना, लेकिन ये एक पूरा एक्टिविटी कोई हार्डकोर ही कर सकता है, तो इसके लिए वो नहीं कहा जा सकता।
सही बात है, बिल्कुल सही कहा गोपाल जी ने। ये वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताइएगा। Thank you.